गाइज, मेरा नाम मनीष कुमार गुप्ता है और आप देख रहे हैं Gupta ji technical चैनल। दोस्तों, आप लोग भी जियो का सिम यूज करते होंगे, आप लोगों को भी इंटरनेट का प्रॉब्लम आता होगा, मगर आप लोग ये नहीं समझ पाते होंगे कि इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व करें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लाइव बताने वाला हूं आप लोगों को कि, कि किस तरीके से जियो का जो इंटरनेट सेटिंग है वो आप करेंगे तो आपका जो इंटरनेट डेटा जो है वो कम यूज़ होगा और आपका जो इंटरनेट है जो दोस्तों वो बहुत ही फास्ट चलेगा। तो क्या करना है आप लोगों को इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूं। दोस्तों, इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। देखिए, जैसे कि हमारा इसमें जियो का सिम है और मैंने यहाँ पे इंटरनेट ओपन करने की कोशिश की तो जो जियो का नेट है वो बफरिंग कर रहा है, मतलब बहुत ही स्लो चल रहा है। तो गाइज, इसके लिए हमें क्या-क्या सेटिंग करना पड़ता है सिर्फ अपने फ़ोन में, तो चलिए आप भी अपने सेटिंग में चले जाइए और आप लोगों को जिस तरीके से बताऊंगा उस तरीके से आप लोगों को अपने फ़ोन में सेटिंग करना है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब मैं जा रहा हूँ इंटरनेट सेटिंग में, तो यहाँ पे मैं सेटिंग में क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे मैं सेटिंग में चला जाता हूँ और जैसे मैं सेटिंग में जाता हूँ तो कुछ इस तरीके का हम लोगों को ऑप्शन आते हैं। तो हम लोगों को यहाँ पे मोर में जाना है। मोर पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क सेटिंग लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देख लीजिए मोबाइल नेटवर्क। तो मोबाइल नेटवर्क पे हम जैसे क्लिक करते हैं तो आप लोग ध्यान दीजिए कि आप लोगों के सामने ये इंटरफेस जो है वो सामने आता है। तो आप लोग इस पे सबसे पहले जो चीज़ें हैं, आपका इंटरनेट स्लो चलने का कारण होता है डेटा रोमिंग जो ऑफ है, इसके वजह से मेरा जो था बफरिंग हो रहा था। तो दोस्तों, मैं सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपके मोबाइल में डेटा रोमिंग जो है वो बंद है तो उसको ऑन कर लीजिए, जो ऑफ है उसको ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऑन करने के बाद जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने इसको ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद मैं एक्सेस पॉइंट पे जाता हूँ तो एक्सेस पॉइंट पे आप लोगों को दिख रहा है कि यहाँ पे इंटरनेट जियो नेट लिखा है। आप नेट ऐसा कुछ भी एडिट करके इसमें नहीं लिखना है और यहाँ पे आप जो भी सेटिंग जो भी आप लोगों को जियो प्रोवाइड करता है वो सेम वैसे ही रहने दीजिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पे कुछ करते हो तो आपका जो इंटरनेट है वो बहुत ही स्लो हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है कि जो मैंने यहाँ पे बताया आप लोगों को डेटा रोमिंग, जिसकी वजह से आप लोगों को कॉलिंग में भी प्रॉब्लम नहीं होता है, प्लस आपका जो इंटरनेट सेटिंग है वो भी बहुत फास्ट चलता है। तो चलिए दोस्तों, मैं अपने उस पेज पे जाता हूँ जो पेज मैंने ओपन किया था। तो देखिए गाइस, जो चीज़ मैं ओपन कर रहा था वो ओपन नहीं हो रहा था, अब यहाँ पे वो चीज़ ओपन हो चुका है और बहुत ही यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही थी मुझे ओपन करने में, जो चीज़ मैं ओपन कर रहा था वो बफरिंग कर रही थी बट ओपन नहीं हो रहा था। तो जैसे ही हमने डेटा रोमिंग ऑन किया और मैंने अपने मोबाइल को रिस्टार्ट किया और ये जो सेटिंग थी करने से हमारा जो डेटा है वो स्पीड में आ गया और यहाँ पे जो इंटरनेट बफरिंग हो रही थी वो अब नहीं हो रही है, हमारी जो पेज है वो ओपन हो जा रही है डायरेक्टली। तो गाइज़ ये कुछ अपडेट है जियो की तरफ से आप लोगों के लिए कि अगर तो गाइज़ ये कुछ इंटरनेट सेटिंग है जो आप लोगों को शायद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए गाइज़ अब तक के लिए बाय बाय टाटा। ऐसे ही अपडेट मैं आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। बाय।
नहीं किया तो इस रेड कलर के बटन को दबा के सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे को बजा दीजिए फ्री में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।